नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते अपने शहर और आसपास की हल्चल पर अमित्सर के जोजार सिंग एवेन्यू की एक कोथी में कुछ हमलावरों ने एक महिला की तेज़दार हत्यारों से की हत्या गटना के वक्त महिला घर में थी अकेली अमित्सर के दबुर्जी में एक एनराई युवा की कुछ लोगों ने घर में घुसकर गोली मारकर की हत्या कार की आरसी मांगने के बहाने घर में घुसे जलंदर केंट स्टेशन के पास ट्रेन की चपेट में आने से एक वेक्ति की हुई मौत पुलिस ने पोस्ट मौटम करवा शब को परिवार के किया हवाले और अब हल चल विस्तार से अमिट सर के थाना के इंटोनमेंट के अंतरगत आते एरपोर्ट रोट पर जुजार सिंग एविन्यू की कोठी नंबर 49 में कुछ हमला वरो ने एक महिला की तेज़दार हत्यारों से हत्या कर दी घटना के वक्त महिला घर में अकेली थी और म्रतका के सास असुर्ष शहर से बाहर थे जबकि उसका पती जूटी पर था म्रतका की एक बेटी भी है जो उस समय स्कूल गई हुई थी घटना की सूचना मिलते ही पुलिस इस बात की जांच कर रहे है कि घटना क्यूं घटी पुलिस हमला वरो की पहचान के लिए CCTV कैमरे भी खंगाल रही है म्रतक महिला की पहचान शेली एरोडा के रूप में हुई है पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है पुलिस ने अग्यात हमलावरों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कारवाई शुरू कर दिया है मिचर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपूर्ट सब्सक्राइब करने मेरी वाइव सब्सक्राइब मेरी अधर हॉस्पिडल भी है यह सब्सक्राइब है कि सब्सक्राइं बेटी कोई ऑगी किस लोडी सिगी कि एज की सब्सक्राइब तर्फास प्रॉक्सीमेटली करते बेटी चोटी गडी घुडिया थे आप सी कहा होगी सिगें पुलस आगी है जी सारी होगी कारवाई चल दी भी है जी अब परशाशन तो मांगा जी सानुइन साफ मिले सारा जी जो विए पता लगाया दे सारा कुछ की एक चोटी उमर देव होगी और वारिस को मुद्वे जरे दिन देहारे काम हो रहा है स्वेरे में बंदा कार सेव नहीं है जी कोई पूरा पॉष एडिया जी पूरा पॉष एडिया जी बहाता है लगता ने पुलस दो एक बड़ा बड़ा सवाले निशान भी खड़ा कर दी दिन देहारे हो की गाल हो यह था गाल यह थे सवेरे अपो अपने करें सीगे मैं बार सीगा जिए प्रिशों पता लगा कि यह काम माली आई या थे उन्हें जरी ने देख्या को मैडम दा मत्रो यह थे उन्हें सामने कारा ले थे सामने कार फिर उना पूर्ण की ता हुष पैंड़नों जी मैं भी मिनू लगदा कि टेल डाथ होगी सीगी कि नदी उमर चोटी सीगी ज़िए मेरा पैंती की साल ते लागे बने होगी कार्चे कौन को रिंदा सीगे अपना दुमें जी आफ ते बेटी सी चोटी यह नदी पांज की साल दी ते ना पना सारसोरा एथनी सी आगे सारसोर करता सीगा मैं में और अश्वास्पिटल रहें कारता सीगा ते पोष्ट अब देख रही अपने अपने इन्वर्ट्रीकेशन दा विश्टाय आपने सामना इन्वर्ट्रीकेशन करने करना कि लोट दे राद देना वहां का जाका मटर रहा है मतलब कोई यह दिवाचा है को इस दिन देहाडी अस तरह दे बारदा हो रही है क्योंकि तुसी लाके चेरिंदे हो ठीक है अधे हैं लाके चेह पहले लाके चेह हो जए मडर बली कोई हो जी केस होया नहीं क्योंकि फोड़ा बोता वह चालदा रेंदा स्नाचिंग सनूचिंग ते चलो एक बखरा विशाय गाया ओपना वह आपना देखन की लगदा मडर हुए आए देशादा मैं यह वास्ते कोई स्ट्राइब जो एफ से इन्फिया इंपरमेशन आई थे लेडी जडिया ओधना धिकर देए देथ होई एफ लेडी पर के देख देखा गा देखा गा ते लेडी तो यह हैं जिडाने शेली वाइफ और कोशल फॉइन अने जड़ी दस है कि हस्बंड देखें चाम करतें हो चल सब्सक्राइब करते हैं तो जदो उन्माने चेक किता ते उधी जडिया अंतर डेड़ बड़ी पही सिगी थोड़ा कुछ प्लिव मिले अभी आ फिलाल अजे जी एसी मौकेते हैं सारा इनों प्रदारू किता फ्रेंशिक्स टीम दोन बलाया गया उधी जडिया इन्वेस्टि प्रवार दे वेचेना दे हस्बंड उनना तो इलावाए के नरी चोटी बच्छी सी उन्हों जो स्कूल गई ज़ी सिगी अच्छा जी सर को सीडिवी फूटेज जी सारे एरिया दे जडिया वो चेकित यह जारी है तो फर्दर जो भी आदे बच्छोगा तो ब्रीफ करता ज प्रेलिम्डरी स्टेज तो सानु एद्धान दा कुशी निया जे लग रहे है बट इन्वेस्टिकेशन जो भी आएगा तो अनु ब्रीफ करता जाए ज़ी जडे इना दे हस्प्रेंट सी जोग करते सी एना दी किसे दना को लाग डारते में सी जडे करते हाल फिल हाल उनना तो पुश्किश कर रहे हैं जी इस बंदी जे कोई है गी आते अजे उना दी वी मेंटल स्टेज दे वेच नहीं है इन्हें सो फर्दर कोई भी गल लिदाने सामने हो दी ता ओधे अकॉर्डिंगली ही इन्वेस्टिकेट किता जोगा जे हां जे हां जे हां जे हो हॉस्पित साथ बजे दबुट जी में अमेरिकी नागरिक रिंकु के घर पर दो व्यक्ति आये जिन्होंने रिंकु को तीन गोलियां मारी और फरार हो गए युवक रिंकु को गंबीर हालत में अमिच सर के एक हस्पिताल में भरती कराया गया इस समन्द में पुलिस ने मीडिया को जा लेकिन हमलावरों ने एक ना सुनी और युवक सुक्चैन सेंग के सिर और गर्दन में गोली मार दी जिसके बाद उनकी पिस्तॉल से फायर होना बंद हो गया और युवक वहां से भाग निकले फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच कर रहे है पुलिस का कहना है कि घायल यु अधे सब्सक्राइब युवक वाधनी पांच के में अधे क्रीव सारा काम हो या ने मंधान रीग की थे आमोंड़ा रारिंग कूवा सुक्चैन सेंग पर नो पुलना पुछिए मोड़ान ने मोडोर्सेकल देलिटे ही स्वलेंडर दी ते टे यु आगया नो पुछिया पर सब्सक्राइब लिए अमरीका तो हो गया थोड़ी नहीं प्रावना प्रावना चली ही तो दो वरी गया भी अगा बास वापसी तफेर आग जांदर या कोई पांजदा के बच्चे शोटे शोटे नोना दी देखें प्रवार के पांज मेंट ता समय सवेर्दा प्रवार्वार आप लिए बच्चे थे नालमादा बजूर गषर वर्डी कि इस तरह फोला सब्सक्राइब देखेंने वर्णिया सब्सक्राइब टार्वार्स पांजदा ब्लस मॉक्त पहुंद के थे खोई आगी तरह इसाद फोलस निए उनक पांट नहीं तो इसाद पांट नीए लिए कामते प्लैनिंगे देना लिए उन्हों पदा भी आपना करोबार कर रहा एक ब्रदर बार रहा एड़ी मदर एड़ी सेकंड मैरी देवेचे वाइफ पहले व्यादे बच्चे रही वकार्च सी इस वरी ब्रश का रहा सी दो बंदे गेट आए गेट अए नहीं पुष एक ते तरी आज़ी मरसी यह आरसी बखा तो कि थो लई यह जो गया दो गेड़ा कर दें कर दें आए उन्हों पिस्टिल पॉइंट दें अंदर ले गए अंदर ख़ड़के उन्हाने इते और बैस होई यह बैस होके उन्हाने इते फैरिंग किती है फ सीटी फोटे चलता है हुँ जड़ा परवार है हुँ जड़ी वाइफ जड़ी हॉस्पिटल होना दे नार हॉस्पिटल ले गया वो थे उना दे ट्रीटमेट चल रही है वो क्योंकि उनना दे जड़े एक दो गोडियां के सेर्च लगी है लेकन वो ब्रेन आले पास से नहीं अजय वो गालगबाद करना दे जोगनी तो से असी हैं नों जल्दी जड़े ठीक होनगे फिर गालबाद करांगे और साधी जड़ी एर दर्ज़ करके साधी इनवेस्टीगोशन बाद टीम जड़ी इसी लाध दिया साधा सीय स्टाफ साधा साधा सच मकबूल पुरा जड़ी में जड़ी आने इस निवेस्टिगेसे हैं तर गड़ी दा मामला जा होटल दा क्या है कि करोती भी बंगी गई इसी सुटाइन से नहीं साधे हो जी को गल त्यांच नहीं आई एको ना साधे को कोई एनर पोर्टिंगा ना होना को दस्या या ओ क्योंकि एदी जड़ा इनुसेंट होगे सी ते कली माता जड़ी है वो चलान होई सी ते ओवी प्रवार जड़ा होना ते भी शक कर रहे है कि वह जड़े है प्योना वित्म किया देंदे से नहीं वह जड़ी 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 जड़ा असल दोशियों ट्रेस कर लाइए हां CCTV फोटो जाई चेरे साफ दखाई दें दें बंदें दें नहीं मिला है जियार पी चौंकी जलंदर केंट के इंचार्ज अशोग क्मार ने बताये कि उन्हें सूचना मिली थी कि उकते जगा पर एक वेक्ति का कटा हुआ शव मिला है जिसके बाद वैतरंत टीम के साथ जांच के लिए मौके पर पहुंच गए मृतक की उमर करी 35-40 साल लग रही है जांच के दुरार मृतक के पास ते कोई भी पहचान पत्र या फिर अन्य दस्तावेज नहीं मिला है जलांदर के एंग जी आरपी चौंकी इन चार्जा शोक कुमार ने बताया कि मृतक की पहचान के लिए पुलिस पार्टी द्वारा उसका फोटो सर्कुलेट किया गया था जिसके बाद शाम के वक्त उक्तिवक्ती की पहचान हो गया ये परिवार को तुरंथ मामले के बारे में बताया गया पुलिस ने देर्शियां पोस्ट माटम होने के बद शब को परिवार के हवाले कर दिया था जलांदर से हलचल के लिए कैमोमेन रजनीश शर्मा की रिपूर्ट जन्डियाला गुरू में बीती रात करीब 10 बजे एक रेस्टरंट में पिस्टॉल की नोग पर लूच पाट करने वाले आरोपियों को जन्डियाला गुरू पुलिस ने ततपरता दिखाते हुए गटना को अंजाम दिया था इस मामले में पुलिस टीम ने हुमन और साइबर सेल की मदद से काम करते हुए महजर 40 घंटे में आरोपी को गिरफतार कर लिया उन्होंने कहा कि इस टेकैती को अंजाम देने वाले दो आरोपी ऐसे हैं जो इस रेस्टॉरेंट में काम करते थे और उन्हें रेस्टॉरेंट की बिक्री और कई अन्हें चीजों के बारे में अच्छी तरह से पता था उन्होंने कहा कि कथे तारोपियों को माननी अदालत में पेश करके पुलिस रिमान हासल किया जाएगा ताकि इनसे आगे की पूछताच की जा सके जिससे और भी खुला से होने की संभावना है जंडियाला गुरु से हल चल के लिए अश्मी शर्मा की रिपोर्ट को मिले हुए से उन्हाने ही अपने चाचे ताइदे पुत प्रहाने शरंजी सनीद रणा मन प्रीथ उन्हानों कहा के दे इननों बलाया ते गन पॉइट दे खो हुई उदे विच्छो टेक्निकल त्रीके ना देख दे हुए इस चारे फड़े जा जा चुके ने जिडे पि पैसे बतिया अधिक हुए इसी तरह हुए इनननों रमाड़े ले रहे हैं ते हूर भी जड़िया शेयर दे बेच्चे दनिया मार जाता मां तो यह साधी कोशे शाह 100% उननों क्लियर करांगे थी मैं वादे और विश्वाशना के इनना भी शेयर वासिया नों अमन अमान ना जीर मान दे मिच पुश्किश करांगे ते जिहूर के सांच होए तो उनना जबी रहे हैं रहे हो चुके दिए वेपन रिकवर हो चुके या वेहिकल मोडर साइकल रिकवर हो चुके और मदे फड़े जा चुके दिए एक अले पोड़ावा उदे मगर फ्लीस पार्टिया पहला करांगे पुनि कि जीरा की बस्ती माच्यांवाली निवासी एक विवाहिता महिला ने अपने ही ससुरॉल परिवार पर दहेज की मांग को लेकर मांट पीट करने का आरोप लगाया है जबकि ससुरॉल परिवार ने इन सभी आरोपों को सिरसे निकार दिया है तो वहीं जीरा सिविल हॉस्पिटल में उपचारा दिन लड़की सोनिया ने बताया कि उसकी लव मैरेज करीब 7-8 महीने पहले जीरा के बस थी माचियाँ वाली निवासी एक लड़के के साथ हुई थी और शादी के समय उसके ससुराल परिवार के लोगों ने सहमती जताई थी कि वे लड़के और लड़की को विदेश भेज देंगे लेकिन कुछ समय बाद सौरे परिवार ने उन्हें विदेश भेजने से इनकार कर दिया और कम दहेज लाने के लिए उसे परिशान करना शुरू कर दिया और उसके साथ अक्सर मारपीट की चाने लगी उसने बताया कि कल रात भी उसके ससुराल वालों ने उसे बुरी तरह से पीटा है जिसके कारण उसे एक कान से सुनना भी बंद हो गया पिडित लड़की और परिवार ने ससुराल पक्ष के खिलाब कानूनी कारवाई की मांग की है तो वहीं जब इसमन्द में सौरे परिवार से बात की गई तो उन्होंने अपने उपर लगे सभी आरोपों से इंकार किया और लड़की पर आरोप लगाते हुए कहा कि लड़की ने उनके साथ मार पिठ की है इसमन्द में जानकारी देतो इथाना सिटी जीरा के सच्चो इंस्पेक्टर कवल जीत राय ने बताया कि इस मामले में अभी तक MLR उनके पास नहीं पहुंचिया और ये मामला उनके विचारधीन है और इस मामले में जो भी ज़रूरी कानूनी कारवाई होगी ये की जाएगी जीरा से हल चल के लिए सतीश विज की रिपूर्ट मेरा नाम सोनिया मेरा व्यास हट्टनी निपन लाया कि विलास को मार दे में दे कि मेिन लुखिस नहीं लाया कि बहुत मार दे कि खरे जोड़ा फ़िब्ले आ कि धिन초 ताइम भागी लिऱावर्ट फोड़ थोड़ प्रण कर गये लागी दिर्द्रा विलाल ज़ भी मेन लो बहुत मार दे कोशिश चिश के रिखिस सायख मेर लान तकिनक् weird मेरे आग कान्तों मुन venomンダホ स'Sundha ना yuk random inhaler gast ek मैं अपने का ज्यानो फोन कितते हें जरह इननर मिन नो कंपने किना नीकल निकल्सियों कर निकल अस्पार जणर जान ताझ किते ह्लास जाके उन्हा ठाजाल के जाना निदो पर ननू वारी घां भारी पारी केल जाके अंदर मार ने आइसे अम बोनने टाइम नो मेरे कर दे आ अनल घो अटे को ले मतली मुझा मुझात निजा आपके शबर में डूः उत्व prophets कजी संधा पता नी क्यों मेरे बारी बारे तुक्षे रांगे थे शाक्तर कारी कोई। शंकर बयाल जी वासी घीराम अलागुबवनी के मेरी लगती है जी बीसी मेरी से नर्संग एने कुपी होई है पड़ी लिखी एडूकेटिव लड़की है विपन कुमार जा लड़का विलास कुमार को ने अधिन मैर जी आठ्थ दिसंबर 2003 कोई सी। मैर जी पहले से चिकेट एड़की ते लड़केट जोवान बार पेई जेवाईगे और व्याद तंदरा देल बाद ही इन्हा भेर अंगलों को बढ़ेगें आप एड़ कोई सी तरह लड़की दी कोटमार कर दे रहे हैं और आपी आए इन्हा ज्यादा कोटमार जिप्ती आए कि देखी लिया है मैं परशाचेंगों मंग करता है जी इन्हीं साफ हुआ है जिपन कमारे जी देपन कमारे ने जा बस्ति माच्चिया लिए जी पहला इनना दे आस्वे चलाब मेरे जो यह जी दुन ना दे जोगी इखनो दबाप आंदे लेवी बार पेज जोह ना नू मैं पेज गेनी सी राजी काजे बिट्टी राद असी गें दुने पेवा तर्जी दकान तो साथे दास वजे कि मैं आफ देरों चे बटके हैं अफ देरोंचे जी आफ देरोंचे जी एवंदे नाले बैंसी जन्दी से खिते हम प्रोपे जी मंदें ऑब करवली मधे सब्सक्राइब मेरी शड़ोन के यह विमने ऊन्नुन Harm पेडा मारत हिसे जी उंदे टेद जशनक न मारें कि बोत मारे कुटे आगाला कट डिंगे आप फूरा हाल कीता है। मैं अशे डोन गया है ते मैंनू तके मारे जी डिग्या दो वरी। बस आगाले दे आबाद जी, अथुबक्षी बेंदा कोफ़ता हो जान दा जी, बर मैं ऐसी एनू मना को मारे आदे ना के कुटे हैं। प्रभावी कारवाई में एक तेरा वर्षय लापता बच्चे को उसके परिवार से मिला दिया है पुलिस कमिशनर स्वपन शर्मा के निर्देश पर जरंदर कमिशनर पुलिस ने बच्चे की तलाश के लिए तुरंद विशेश टीमें गटित की है मुहमद हसन निवासी हर्गोविन नगर ने 20 अगस्त को शिकायद दर्ज करवाई थी कि उनका बेटा हर्गोविन नगर से लापता हो गया पुलिस ने पूरी सतकर्ता से खोज अभ्यान शुरू किया और दो दिनों के भीतर बच्चे को दिल्ली रेलवे स्टेशन पर सुरक्षित बरामत कर लिया बच्चे के पिता ने पुलिस के सफल प्रयासों की सराना करते हुए धन्यवाद किया कमिश्रिक पुलिस ने अपनी प्रती बद्दा दोराई कि वे नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने और उन्हें हर संभब मदद प्रदान करने के लिए हर समय ततपर और सतर्क रहती हैं जलंदर से हलचिल के लिए कैमरमेन रजनीश शर्मा की रिपोर्ट कि इस अनु आप डोजार चौडी नू महांमध हसन वासी हरकोवित पुर्नकर जगंदर वनों एक दर्खास्त प्रापत होई सिते जिस्पेशने दस्या सिर्या की होदा जलंदर के किशिंपुरा के अधीन आते बलदेव नगर में बाइक सवार दो नौजवानों ने महिला का फोन चीन कर भागने की कोशिश की लेकिन इस दरान रागीरों ने दोनों नौजवानों को काबू कर लिया और उनसे महिला का फोन बरामत कर उसे वापस महिला को दे दिया जिसके बाद रागीरों ने दोनों आरोपियों को थाना रामा मंडी के पोलिस के हवाले कर दिया इस दोरान पोलिस ने दोनों आरोपियों को हिरासत में लिया और वारदात में इस्तमाल मोटर साइकल को कबजे में लेकर आगे की कारवाई शुरू करती जलांदर से हल चल के लिए कैमरमेंन सुरेंदर बावा की रिपोर्ट जलांदर के पटेल चौंग में ट्रैफिक पुलिस ने विशेश नाका बंदी के इस अभ्यान के तहट 18 साल से कम उमर के बच्चों द्वारा वहान चलाने पर चलान काटे गए साथ ही जिन स्कूल बसों के ड्राइवरों ने वर्दी नहीं बहनी थी ये सीड वेल्ट का पालन नहीं किया था उनके भी चलान किये गए ADGP पंजाब A.S. रॉय के निर्देशों के अंसार डेड महीने पहले लोगों को चेतावनी दी गई थी कि 21 अगस्त से नाबालिक बच्चों द्वारा वहान चलाने पर 25.000 रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा और उनके माता-पिता पर भी कारवाई की जाएगी इसके लिए पुलिस ने स्कूलों और अभी भावकों को जागरू किया था इसके बावजुद भी कुछ माता-पिता अपने नाबालिक बच्चों को वाहनों पर स्कूल भेज रहे थे जिसके चलते पुलिस कमिशनर और ADCP ट्रैफिक के आदेश पर शेहर के प्रमुख चुराहों पर नाकाबंदी की गई और नियम तोडने वाले बच्चों और उनके अभी भावकों के खिलाफ कारवाई की गई लंदर से अलचिल के लिए कैमरमेन रचनीश श्यर्मा की रिपोर्ट मांग्योग सीपी साफ दिया दैता थे सटे मांग्योग एडी सीपी ट्रैफिक मेडम अटे एसीपी साव सटे इंस्पेक्टर एडमिन साफ दिया दैता थे अंडर एज बच्चे दे चलान किते जा रहे जिन्ने कागिजनी पूरे जा जिन्ने इस्टूमेंट अंदर बास्टे लगे पूरे नी किते कैमरा अपना फाइर ब्रगेड जुनिफोम मेड टैंडन जिदा नहीं कूरा उदे चलान किते जा सुब्लीक वी दास्वी आदाशी उत्थे भी जानने है उत्थे जाके भी बं जलंदर के डिप्टी कमिशनर डॉक्टर हिमांचु अगरवाल ने रोटरी क्लब जलंदर वेस्ट के सहयोग से जिला प्रशासन की महिला करमचारियों और उनके परिवार की महिला सदस्यों के लिए विशेश कैंसर जागरूपता और चेकप अभ्यान की शुरुआत की इस पहल की सराना करते हैं डॉक्टर हिमांचु अगरवाल ने महिला करमचारियों को इस अभ्यान का लाब उठाने का हवान दिया उन्होंने कहा कि खुद एक डॉक्टर होने के नाते वो महिलाओं में स्तन और गर्ब शे घृवा कैंसर समेत कैंसर जागरूपता की महत्ता क भाली भांती समझते हैं इस मौके पर डिप्टिक कमिशनर ने कैंसर जागरूपता वैन को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया ये वैन पूरी तरह से मैमोग्राफी और अन्यसमंदित परिक्ष्यनों के लिए सुच्छजित है क्लब के सलाह का डॉक्टर S.P.S. ग्रोवर ने अगले दो महीने तक हर दूसरे शनिवार को महिला करमचारियों और उनके परिवार की महिला सदस्यों की मुफत मैमोग्राफी कराने की खोशना की उन्होंने ये भी बताया कि जरूरत पढ़ने पर दिन बढ़ाए जा सकते है दॉक्टर अगरवाल का रोटरी क्लब के अध्यक्ष टीपीएस बजाज डॉक्टर अगरवाल का रोटरी क्लब के अध्यक्ष टीपीएस बजाज डॉक्टर ग्रोवर और दॉक्टर सुश्मा चावला दौरा स्वागत किया गया इस दरान वरिष्ट इस्त्री रोग विश करने के तरीके बताएं उन्होंने ये भी कहा कि भले ही ये cancer अधिकतर महिला को प्रभावित करता है लेकिन पुर्षों को भी इसके प्रती सजग रहना चाहिए क्योंकि अगर पुरुषइस से प्रभावित होते हैं तो इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं इस अफसर पर रोटरी, सचिवतर सेम सिंग, रोटेरियन, राजेश बाली समेत, कई अन्य लोग भी उपस्त थे जलंदर से हल चल के लिए कैमरमेन रजनीश शर्मा की रिपोर्ट अब जर्टियों को ही ठीका दे रहे थे, यह एच पीवी वायरस बहुत सारे और कैंसर भी करता है, जैसे कि हैड़न है, और जिस चगा पे हम बैठे हैं, जैस के जैनिटल्स और विमन के जैनिटल्स, यह सब उसमें आजाते हैं, इसके की फ्राइस बाइस बाइस यह एच है, इन जगा के कैंसर दी करता है, तो यह करीवन यह वैक्सिवेशन हमको 6-7 गैंसर से बचा दे की है, तो हमारी प्रिवेंशन है, इस तो हम बोखे लिए चांचे, वकट पे इजेक्शन लगाएं, और फिर इसकी स्क्रीनिंग, साल में एंवारी अउरत करवाती है, वाट इसकी काल प्रिवेंशन है, और अप्रिवेंशन हम बादी तेस्ट करते हैं, और जब तक आपकी एच 65-70 ही होजाती है, तब तक यह थरसान देख है, तो मैं चाहूंगी, जितने भी जैंस हैं, वो अपनी वाइट, सिस्टर, अपनी हर्ती, हर रेडी को यह अभियर करें, व अपना टाप्स में पुमाएं, सिवल हस्पितार में फ्री हो जाता है, बाती प्राइट में उसके डिफिदिटी चार्ज़ हो जाते हैं, तो इसके लिए कि इनको डॉक्टर को पाँट-10 साल पहले पता लग जाता है कि किस बूटर के सर्विक्स पे चेंजिस हो रहे हैं, हम अप उसको भपत पे दाएओ, कोड़्यों पाटरी ऑ नीक कर पे उसको ठीज़ के सब्सक्राइब, स्वाइब कर चेंजिस हैं, ब्रेस कैंजिस का नीए, अर्ली डेटक्शन है, तो मेरा ख्याल है इस पाथ को आप सब समझ गयो, अगर इसमें कोई प्रेस्टन है को आप करो ते खर में आपनी केटी है, आपकी सिस्ट्र है, आपकी मज़द है, आपकी नाली दादी है, सब को भवयत्वरों के पाँच किनड नहाते वकर ब्रेस टेल्प इशन करें, साथ में एक बाप्को को निखाएं, साथ में 35-40 के बाद ग्यामग्राफी, सोमागामग्राफी कर अपने बच्चों को आप इमिनाइस करो, कि हम को ओने ही ना दे, आप अपनी घुगर में चाहते है, एच पीवी वैसिलेशन आज ही कड़ी है, विचो पने भूरिपन आपको दिया है, इस जस्टे रिभन, इस जस्टे स्माल रिटर्न गिफ, आप सोची का, कि ये इस्टे आप इसको दस लोग को, अपनी ही फैमिने बचाओ, आप अपने को, अपनी फैमिनी को ये थोड़ी थोड़ी बाते बता के बचा सेंजिए अमिट सर के गुर्णानक देव उनिवस्टी में टेक्निकल टेक्स्टाइल विशे पर एक सेमिनार का योजित किया गया, इसका मुख्या उद्देश ये भारत सरकार द्वारा सिट्भी, KPSG, Company एवं टेक्स्टाइल एसोसियेशनों के सहयोग से टेक्स्टाइल को बढ़ावा देने के लिए उद्मियों एवं कारिगरों को टेक्निकल टेक्स्टाइल वस्तों के निर्मान के लिए विशे इस्ट्रेनिंग एवं अन्या हर संभव सहयोग देने का फैसल इस अफसर पर टेक्स्टाइल मैनुफेक्चर असोसियेशन के महासचिब राजीव खन्ना ने कहा कि उद्मियों को अब वक्त के साथ चलते हुए रेगुलर टेक्स्टाइल वस्तों के निर्मान पर ध्यान देना चाहिए उन्होंने कहा कि जहां regular textile वस्तों में अधिक्तम 10 से 15 प्रतिशत तक ही कमाई होती है सेशन में technical textile वस्तों के निर्मान के लिए ज़रूरी आधुनिक machinery का परदर्शन भी किया गया उन्होंने कहा कि सिडबी की तरफ से अन्या बैंक को एवं विक्तिय संस्थानों के बजाए सिडबी से 2% कम ब्याज पर textile कारोबारी को machinery के खरीद के लिए loan उपलब्ध करवाने की व्यवस्ता है उन्मियों को कम ब्याज दरों पर लोन लेने के इस स्कीम का फाइदा उठाना चाहिए अमिर्च सर से हलचल के लिए सुनील खोस्ना की रिपोर्ट पिटा आएम रेजीव कन्ना और जनर्स अक्रीट एक्ष्टन मैनेफेक्टर एस्टिशन आज सी अथे एक और जनर्स कीता है वित अहलप आप के बीएमची और गुरुणानक देव इनिवस्ती एक एक सेशन अथे और जनर्स वाया जिदे विच अधस्या गया के जी टेक्निकल टेक्स्टाइल्स किस्रा बेनिफेट उसकता इंड़स्ट्री नो पुदे टेक्निकली की की रक्वायरमेंट्स है किस्रा हो अधस्टिंग मशिन्ट्री या मौडिकेशन नाल इक ओयो जो लट दे विच टेक्निकल टेक्स्टाइल इनिवस्ती और बांसेग निये पाकी ओदे लावा आज सारे टेकनिकल टेक्स्टाइल दे ओख्षपर्स आए हुए है फ्रॉम एनाइटी और सो रोपड भी आए हुए है और बारों आए हुए है अज मेन और्गनाइज जड़ा हुए है वो सिड्वी ने कीता है सिड्वी दा कामी सरभई हो है के MSME units नो किसरा पर मोड करना हर MSME industry नो इंपर मोड करना रस्ते ही सिड्वी काफी help कर दिया और आज ओना दा रोल भी विच बड़ा इंपोर्टन आ है उना ने ही आज सारा और आज कीता है और वो help कर रहे है के PMG नो जड़ा अगे सारा वो प्रैक्टिकल काम कर रहे है सो बड़ा अच्छा अज गुनानकदेव जिनिवस्टी वाल्या ने भी आज बड़ा अच्छा रोल प्ले किता हुना ने कहीं कैसी टेक्स्ट्राइल अमरे साथी टेक्स्ट्राइल नो पर मोड करना हर तरीके दा तानो help करांगे जलंदर के अवतार नगर स्थित शांती चरिटेबल ट्रस्ट होस्पिटल ने अपनी स्थापना के दो वर्ष पूरे होने के उपलक्ष में एक भवे कारकरम का योजन किया इस विशेश अफसर पर विधायक रामा नरोडा ने मुख्यतिती के रूप में शिर्कत की उनके साथ राजू, मदन, कीम्ती, भगत, शिव, भगत और अन्या गन्माने व्यक अपनी स्थापना के दो वर्ष पूरे होने के रामा नरोडा ने अपने संबोधन में ट्रस्ट द्वारा किये जा रहा है, समाथ सेवा के कारों की सराना की, उन्होंने कहा कि शांती, चेरिटेबल ट्रस्ट हॉस्पिटल ने पिछले दो वर्षों से गरीब और जरूरतमन ल लोगों को उतकरष्ट स्वास्ताय सेवाएं प्रदान की है, जो समाच के लिए एक महत्तपोनी योगदान है, उन्होंने ट्रस्ट के संस्थाप को और प्रबंधन को भविश्य में भी इसी उत्सा के साथ समाथ सेवा जारी रखने के लिए प्रेरित किया, के कटिंग के बा जिक कित सा सुविदाय पहुंचाना है, ताकि हर व्यक्ति को बेहत्रीन स्वास्ते सेवाएं मिल सकें, जलांदर से हल चल के लिए कैमरमेन रचनीश शर्मा की रिपोर्ट नेरालकेस केक्र दा कटन दा प्रहमना है जिसे विच्छ खास रते साथे जंदर जिए सेंटर हलकेतुं, MLA शीर्मा लोडा जिए, जंदर वेस्टर सुन शीर्मिहिंदर पहजी, MLA, शीर कीमति पहज, चेर्मैन गोचला बोट, बाग्के सारे सारे कमेटी मेंबर, महिष्पागजी, सुमिरपागजी, साहिलपागजी, सोनु कनोजियाजी, धीपक कनोजियाजी, सारे अरह के असी के कट है, और बड़ी खुशी मिनाई है, इस देवेच असी जेडी सी दिस्पेंशी किला रहे हैं, दो साल पूंग, असी ज़नल ड्पाटमेट, गाइनिग ड्पाटमेट, बच्या डपाटमेट, दन्दा डपाटमेट, अक्खान डपाटमेट, फीजोटर्पी, लभोतिधा खासप्रवन दा, बोग दी काटरेट अनगरी लोकान दा, आम लोकान लाहिँ कह रहे हैं, और बहुत बढ़ियत अनुवर पॉर्टनेल लाइब, हड़े मानु बढ़े खुश हुंदिया से करिभानी सेवा का रहे हैं। मैं लास्ट इट बहुत तनवादी हैं, रजनी शर्माईदा, इनने अपना बहुत कीम्ती टाइम कटके साधी दिश्पैंसी दे के आये हैं। और मैं बहुत तनवादी हैं। जैहिन अक्षिकाल भाईू कर खासा भाईू करें। अमिर्चवर में मानव पब्लिक स्कूल के बच्चों ने कहते हैं हमको प्यार से इंडिया वाले गीपर लार्जिस्ट पेट्रियोटिक डान्स करके इंटरनेशनल बुक रिकॉर्ड में अपना स्कूल का नाम तर्ज करवाया है। पंकजयन प्रिती डान्स अकैडमी तथा प्रमोध भाठिया चेर्मन स्पोर्ट सेल के सैयोग से बनाया गया। इस मौके पर पंकज विंग ने कहा कि जल्द ही इंटरनेशनल बुक रिकॉर्ड की तरफ से सभी बच्चों को पार्टिस्पेशन सर्टिकेट वा स्कूल को वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर का सर्टिकेट पर दान किया जाएगा। मौके पर मैडम गुर्पृत को और मैडम एकता सर्कन भासकर के साथ स्कूल के स्टाफ भी मौचूद थे। चेर्मेन स्पोर्ट सेल पंजाब ने ओना ने मोटिवेट किता सी महेश्वरी जी मिले और ओना दे सहयोग देनाल आज जड़ा है एक अटेम्ट बहुत सक्सेस्फूल असी कीता है। महनु पब्लिक स्कूल जिदना मेरा निखल कि कोई आदमी स्टों पुल्यावे क्योंकि ए ओ स्कूल है जितों बच्चे पाड़ के बड़ अपर मैकाम तक पहुंचेने हैं अज असी किसे अफसर नो मिलने हैं किसे नो मिलने हैं यह कई जगा दे जाने हैं उनने कोई गाल है कि सर तड़ी स्टड़ी कितो हो दिया है वह कोई कंदी ने कि यह रसी महनु पब्लिक स्कूल दिख लिए हैं स्वाज बड़ी बड़ी काला है कि पंकर जान परिती ते चेस्टे नार्व एते इंटरनेशनल भुक रिकार्ट बच्चें ने बने हैं इस गल्दे पातर ने म पंकर जान परिती ने जिना ने जा रहे हैं इंटरनेशनल भुक रिकार्ट बनागे एक अपना नाम कीता है सो मैं हो और एवी कमाँगा के स्कूल वद तो वद अग्य भी बच्चे आगे अपना ना करनगे इस कूल ना करनगे जाएं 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 बरत की हर्ब शरी किया इंगे जाएं प्रेले कभी न कियाँ जाएं नी detection थी प्टाई है इसे उनके अप्श हें लिए चानि और भच्छों को ने बच्चों को मूटिमोट किया है तो हो I am grateful from Mr.pun pray मॉटिव क्या था इसका इसका इस दांस कराने का मॉटिव था बच्चों कंजे नहीं स्विट पेरे की जाए कि हम क्या क्या कर सकती है स्वास्ते विभाग उश्यारपुर द्वारा 49 नेतरदान पखवाड़े की शुरुआ जिला परिक्षन केंदर कारयाले हुश्यारपुर में सिविल सर्जन डॉक्टर पवन कुमार शगोत्रा और ACS डॉक्टर कमलेश कुमारी के अध्यक्षता में की गई जिसमें शेहर के अन का योजन किया हुश्यारपुर से हल चल के लिए हमकुष्यारपुर की रिपूर्ट तक हजारा ही लोकानों अपने नर जोड़ तक हजारा ही लोकानों अपने नर जोड़े हैं के एकारवा के विदाया गया अंदरा सौत वड़ कॉर्ट में बनाई जिन्हों मुश्यारपुर वनों ही सेवा चिती लिए है तो इदे डाड़ डाड़ ही साथे वनों दो एक शक्स साथे मेंबर सी हैं जिना ने से पूरे और्गन ही अपने डॉनेट करते हैं इसे तरह ही कोड़े बहुत रिक्वेस्ट आई हैं असी बाई इसो जे महान वेक के एंदे श्रीषदान भी करके मेडिकल कॉल्जी रुके तो इसे चौने आए के जे श्यारपुर विखे देश्दा सब तो वेस्ट जेड़ा है उने इस तर्दान वेक जारब मेडिकल कॉल्जी साला इस अपना इत्थों ही लाज करा मान। होन भी मैं मान योग सिवल सर्जंदी गवाई देवेच आप शावनों पपीर करने क्योंना के कोई भी जड़ा कॉर्णियत ब्लाइंद हैगा तो सादू संपर्क करें असी अनू ओदा कोई भी खर्चा नहीं होएगा असी औरी जिंदग जड़ा की पच्ची जड़ा तो लेके अर्स तंब दक चलने हैं तो उधे भी साड़े एंजियो जड़े ने आई टिनेशन आले तो अशाथ पहुदे दे उन्हा ने भी पाठ लिया ते साड़ेजी के सूड़ेंस ने पाठ लिया उदे भी जड़ा साड़ा फोकस हगा लोक जड़ेज प्रांग गया लोक ते यसी कुछ जड़ेक पैंफलेट भी अवेरनेस दे वह भी रिलीस करांगे ते जड़े प्लेज़ फॉर्म्स है फॉर आई डिनेशन वह भी जड़े हर संस्ता ते अवेलेबल होनगे जड़ेना भी कोई भी जड़ा शेयर बासी जा कोई भ भी करन संबर कर सकता ते उले भी चसी फ्ली ओफ कोस्ट जड़ी है मनना जा कॉर्णियर ट्रांस्परांट करवान दा प्रभी जड़ें किता है थेंकि जड़ेंकि नैशनल इंटेग्रेटिड मेडिकल एस्सेशन जिलंदर की और से दयनन्द आयरवेदी कॉलेज में एक महत चेशग्य और अनुभवी परिक्षक डॉक्टर मुकेश गुपता ने किया जिनोंने प्रतिभागियों को अपात कालीन चिकित्सा प्रतिक्याओं के बारे में बताया सत्र का उदेश्य था कि उपस्तित प्रतिभागी चाहे तो चिकित्सा शेतर से हो या समाने नागरेक अ स्थितियों में BLS और CPR जैसी तकनीकों का सही तरीके से उप्योग कर सके और संकट की स्थिति में जीवन बच्चाने में सक्षम बन सके प्रशिक्षन सत्र के दरान चाती के संपीडन शेवसन सहायता और हरद्य अगरती पुन स्थापन जैसी महातपून प्रतिक्राओं का अफसर पर डॉक्टर अनिल नागरत, डॉक्टर सतबीर सिंग, डॉक्टर नीरज कालडा, डॉक्टर सतीज थवन प्रमुक्ते प्रशिक्षन के अंत में प्रतिभाग्यों ने सायोजन के लिए नीमा जलंधर और नैशनल इंटेग्रेटिव मेडिकल एस्सोसियेशन का भार व्यक्त किया और कहा कि इस तरह के प्रशिक्षन सत्र भविश्य में भी होते रहने चाहिए ताकि समाज में अधिक से अधिक लोग अपातकालीन चकेट्सा में प्रशिक्षित हो सके और दूसरों की जान बचा सके जलंदर से हलचल के लिए कैमरमन रजनीश शर्मा की रिप जान बचिज कर लोग लादर शर्वादिक लिए लगकार के लिएूर अधिक लादी लामन बाक्षिक लिए लेजर बच्ब राखिक लादिक लिए जामन रूद लोग fan क्वारटेंस अफेटिए ऴीडेंस लिड़ेंस फिर चिक दोलोग श्यटिक पुर पुर्टेंस तेरी पलो पुर्टेंट करी आपनाव पुर्टेंस इक ढूलोग फट्सकी उस पुर्टेंस फ्याट अस भीड वे दिफ श्याटिजिवाश्यूंट। and this program has been taken to the Rajya Sabha by our beloved Rajya Sabha member Sinchewalji and Tanya Andhyao Mata is there last Rajya Sabha session and I hope government will take up this bill in the next Rajya Sabha winter session and I hope my aim is to bring this program in primary curriculum of our nation you should be included because this program is mandatory for every citizen in Europe Australia America and Canada in our country about less than 1% population knows about this program is a life saving we require no infrastructure we require no money and nothing only three minutes when a patient when a person fell unconscious because of the sudden cardiac arrest which constitutes about 10 lakhs death out of 1 crore deaths occurring in India annually and it is a big chunk we can revive out three lakh more than three lakh persons Indian citizen by this basic life support which is only we have to do compression of the chest without any infrastructure without any money only person should be aware of this program so I thank you the principal of the college Dr. Sudh Dr. Anil Nagarad local leader of NIMA Dr. Parvinder Bajaj Punjab NIMA Vice President President Dr. Parvinder Bajaj and other dignitaries of NIMA and all the members and the students and the media which attended this program and I am very much obliged they have invited me because this is my mission my passion to spread this message of basic life support to every citizen of India last year in this regard Johnson and Dupian region Dr. Anil Nagarad Dr. Nagarad Dr. Nagarad Dr. Nagarad कि इस घोशना ने संठन के सदस्यों में विश्वास और उत्सा का संचार किया है। इस महातवपूर्ण बैटक में एक फैसला लिया गया है कि नीमा जिलंदर के सभी मनोनीत कमेटियों को ततकाल प्रभाव से भंग कर दिया जाएगा। इसका उदेश्य चुनाव प्रक्रिया को अधिक निश्पक्ष और विवस्तित बनाना है ताकि सभी पदों के लिए नए सिरे से चुनाव हो सके और पारदर्शिता बनी रहे हैं। इसके अतिरिक्त महिला फॉर्म से समंदित मामलों की देखरे के लिए डॉक्टर रीना ककड को परिय वेश्यक नियुक्त किया गया है। जलंदर से हल चल के लिए कैमरमेंट रचनीश शर्मा की रिपोर्ट। सूजी और स्टाफ। सब तो पहला था मैं क्योंकि मैं भी एथे ग्रेजुएट है। मैंनों बड़ा अनंद अन्दा जदो कोई साथी मीटिंग आयर्वेदिक कॉलेच रखी जन्दी और सूच साथ भी कदी ना नहीं कर दें तो अड़ा कॉले जा तुसी अपनी जे काम एथे नहीं करने तो बोड़ करनें और डॉक्टर नाग्रत कि अन्दी हमेशा कोशिश रेंदी है कि असी अन्यमेंदा कट तो काट खर्चा करवागे ते आयर्वेदिक कॉलेच जिते कि यह सारा हॉल बढ़े हैं उन्हों असी युटलाइज करके अपने मेंबर्स नों बत तो बत जड़ी है नॉलेज़ दे सके जलंदर शिक्षा विभाग की और से जोनल नंबर एक से समंदित जोनल खेलों के अंतरगत लड़कों वा लड़कियों की बास्केटबॉल खेल प्रतियोगिता का आयोजन संस्कृती के MV स्कूल टांडा रोड की देखरेक में स्थानिया हंसरच स्टेडियम में 22 अगस से 24 अगस तक आयोजित किया जा रहा है जबकि लड़कों के वर्ग की वालीबॉल प्रतिक्रिया का आयोजन दौाबा कॉलेज के खेल मैदान में किया जाएगा प्रतियोगिता के तीसरे दिन स्थानिया हंसरच स्टेडियम में चल रहे लड़कों के वर्ग में अंडर 19 वर्ष बास्केट बॉल जबकि दौाबा कॉलेज में चल रही वालीबॉल प्रतियोगिता के लड़कों के अंडर 14 आयोज वर्ग मुकाबरों का फाइनल खेला जाएगा इस अफसर पर स्कूल खे रहे अंडर 19 वर्ष आयोज वर्ग में पुलिस दीएवी ने पहला दिल्ली पब्लिक स्कूल ने दूसरा वर देवी सहाय सनातन सीनियर सेकेंडरी स्कूल ने तीसरा सान प्रापत किया द्वाबा कॉलेज में लड़कों की वालीबॉल प्रतियोगिता में अंडर 14 वर्ष आय योजक बास्केबॉल वो वॉलीबॉल पर धाना चाह रहे है रचना मोंगा ने विजेता खिलारी को शुप काम नहीं दी जल अंदर से हल चल के लिए कैमर मैं रजनी शिर्मा की रिपूर्ट कारण उस दाए हैगा कि स्पोर्ट्स केड़ा जो की बच्चा नों अगले जानते विच बहुत ही सहायक ने खास करके पड़े लिखे बच्चा नों और वी अदा वादा हुंदा है आज जी साड़ी मैरिट लिस्ट बनी है स्पोर्ट्स कोटे दी मेरे बेटे नूँ अदेचे सीट मिली हैं वीवियस चे तो उस देले भी मैं एक खेड़ना देली बहुत ही साना दतान वाद करना चानना है खास कर के बल्बंदर जी धा जड़े के साड़े जो अल देला सकत्तर बतौर और शञतान और गह और बच्ची जोन देवेज्जज़्ज़त के जिले जी जानगे ते मान कर नहां किखेड़ वतन पंजब सादे मुखमंत्री साहब दा भी जड़ा सपना वाज सकार हो रहा है ते आज ये थे ऐसी फाइनल मैच करवा मांगे और ये नाल दे नाली जड़ियां अगलियां खेटा ने स्ताई तो ठाई दौबा कोलज भी के वालीबॉल आसी कोशिश करांगे ओ भी ते मैध्यानिक जवि पहले मैच होया पुलिस जेवी ना असी हारें पर अपना पूरा ट्राइ कीता एज की कुछ कसर रहेंगे से अपनी प्रेक्टिस पर फेर भी आपा पूरी जान लाई पर कुछ ना कुछ स्कूर कीता नेक्स में सादा थर्ड पूजिशन ली हैगा जे अपना पूरा ट्राइ अपना पूरा ट्राइजमेंट कीते ही है कोट्स बहुत साफ ने काफी बढ़िया मैंनेजमेंट है कि हार्जे का पानीदा इंतिजाम है का हर्जे का प्लेयर नो एक्युप्मेंट फसिलिटीज मेल रही है ने ओवराल इस्पीरेंस अब बढ़ बढ़ता हूं और आज मैं य अब आज मैं इस जुबराद शर्मा आज वेड़ी मुझ एक्सपीरेंस मिल आज विरेंग इस नोट इवरी इस अब इस अब आज जा रहे हैं तो हमने बहुत अपने अगर फाल्स भी करवाई हैं तो हम एट-लिस कुछ सीख के जा रहे हैं यहां यहां एज एज बढ़ एक् चाहिए हम हारे पर आज बहुत कुछ सीख के जारें इस ग्राउंड से काफी मजाया और अच्छा फन एक्सपीरियंस था थैंक श्रीक्रिशन जन्माश्टमी का पावन पर नस्दीक आते ही शेहर के बजारों में रॉनक बढ़ जाती और विशेश रूप से जलंदर के जग और इस श्रीक्रिशन जन्माश्टमी के मौके पर पुजा आरषना के लिविशेश धूप, अगर बती, माला, भगवान, श्रीक्रिशन के लड़व गोपाल, क्या कर्षक, पोशाक और सजावत का समानी की छट के नीचे उप्लब्ध कराया गया इस पावन पर्व पर भक्त जनों की सभी मनों कामनाई पूरी हो और उनका पर्व यादगार बने इस युदेशे से दुकान में हर वस्तु की विशेश देखरे के साथ वस्ता की गई है जन्वश्मी की तियारियों में भक्तों का जलंदर से हलचल के लिए कैमरमेन रचनी शर्मा की रिपूर्ट करें शर्मा के लिए कहना चाहूंगा कोई जूर विजिट करन साथी दुकान ते जिते की तानों बड़े ही होल से लेड़ते तानों समान मिलेगा बच्चियां धी ड्रेस मिलनगी यह क्रिशन जीदियां जेडियां की बजार दे विचे लोग रेंट ते चीजों वेचते न अपां उन्य चीजे भी चपा मुल बच्चे जी ड्रेस दे दे द्मांगे ते सारे साल एक साल तो लेके नूब बट बेभी तो लेके सा टेको 15 साल दे बच्ची ड्रेस ठाकुर जी री कृषन जी अवेलेबल है ते मैं सारे मूं कहना चाहूंगा जूरी को जूरी जाके विख्या बट जो इत्ते बी नहीं है गी एथे जूरी थाकुर जी दिया ड्रेस अथे मातारानी तिया में ज्रेस ने थे बहुत कुछ है मूरपंग है सब कुछ है तुसी जरूर विजट करो एथे थे एथे आ के वेख्यों देखो एडना राश्य तिरू की सारे आरे मेरा नाम हु निशा है अपना नसी भी आपने लेनी हो ना ठाकुर जी लिए तारा कु जूल ल्या उनके वस्तर उनके घहने हर एक चीद आपको वह भी यहां पर इप यूद्र मिलेगी जो आपको कहीं भी नी मिलेगी सिद्ध शक्ती पीछ रिदेवी तला मंदिर सरोवर तर्टवासनी पर स्थित रिशुमुकी मात्रपुर मालनी धा में सपताइक भजन संध्या करवाई गई जिसमें सरोव प्रतमा तरपुर मालनी चाल्सा का गुनगान राजकुमर सहदल एंपाथी द्वारा किया गया जिसके पश्चाथ भजन गायर मनीश राजा एंपाथी ने माभगवती के भजनों को गाकरू पसित माभकतों को जूनने पर विवश्च कर दिया जग मोहन सिंग कोसला साहित संख्या भक्तजन मौझूद रहे जलांदर से हल चल के लिए कैमर मैं सुदेश फगत की रिपोर्ट दिप अलो की जहां तेरा मंदर तोड़ दलाग उससी वाली हमें बना दो शक्ती शाली हर पल रक्षा करना हमारी देना दुख जंचार से मुक्ती कभी नमया हम पर चाएं पर तेरी दोश प्यारी हारंग तर शक्त रहे हमारी दास के आजन को करते मिट्टी को चंदन करते ना इन नैनने की आस बुझा दो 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 आओ गन बत प्यारे आओ आओ गन बत प्यारे आओ इन भागी का भाग तो पीरा ने बुलाया है चलो बुलावा आया है मता की बुलाया है चलो बुलावा आया है मता बुलावा आया है मता की बुलाया है मता की बुलावा आया है माता जी बोलो जै माता जी देडी चान नित नित जब दिये मा तेरा ना जी बोलो जै माता जी बोलो जाए वाझे माता जानि उयआ तुक्षी आए दिल मेरा गमानाल हारया तुक्षी आए दिल मेरा गमानाल हारया कर दिल मेरा गमानाल हारया गमानाल हारया गमानाल हारया। मैया तेरी तुचितों सितारे लगे होएंदे मैया तेरी दुद्रीनों मैया तेरी दुद्रीनों सिर्थारे रखे हो एदे अधित्ता दातिये एतना धित्ता दातिये मैया तेरी दुद्रीनों और अबंत में अल्चल की गतिवदियों पर एक नसर फिर से अमिट सर्थ के जो जार सिंग एवेन्यू की एक कोथी में कुछ हमलावरों ने एक महिला की तेज़दार हत्यारों से की हत्या गटना के वक्त महिला घर में थी अकेली अमिट सर्थ के दबुर्जी में एक एनराई युवा की कुछ लोगों ने घर में घुसकर गोली मारकर की हत्या कार की आर्सी मांगने के बहाने घर में घुसे जलंदर केंट स्टेशन के पास ट्रेन की चपेट में आने से एक व्यक्ति की हुई मौत पुलिस ने पोस्ट मौटम करवा शब को परिवार के किया हवाले इसके साथ ही अब तक की गतिविदियां समाब तोती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रही है हल जल झाल